Israel Hamas युद्ध के बीच उत्तरी israel बॉर्डर पर इस तरह के हालात बनते नजर आ रहे हैं, जिसे देखकर एक बात तो तय है कि कभी भी इस जंग की दिशा और दशा दोनों बदल सकती है। दरअसल hezbollah लगातार उत्तरी israel पर बड़े बड़े हमले कर रहा है। पहले उसने israel के air defence system iron dome को नष्ट करने का दावा किया था, वहीं अब उसने एक बार फिर से दक्षिणी लेबनान से israel पर सिलसिलेवार तरीके से कई हमले किए। अपने सबसे ताज़ा हमलों में hezbollah ने बिरनेट बैरक्स में बने इजरायली सेना की 51वीं बटालियन पर फलक एक रॉकेट से हमला किया। hezbollah का कहना है कि इस हमले में इजरायली सेना का ये हेडक्वार्टर आंशिक रूप से ध्वस्त हो गया है और इस हमले में IDF को भारी नुकसान भी हुआ है। इसके बाद hezbollah ने अल रहेब सैन्य चौकी पर israel के जासूसी उपकरणों को एक हमले में उड़ा दिया। लेकिन इन हमलों के बीच hezbollah ने एक बहुत बड़ा दावा किया है। दरअसल hezbollah का कहना है कि उसने israel के लड़ाकू जेट्स पर एंटी एयर मिसाइलें दागी हैं। ये फाइटर जेट लेबनान के हवाई क्षेत्र का उल्लंघन करने के बाद बच्चों और नागरिकों को आतंकित कर रहा था, जिसके ऊपर hezbollah ने मिसाइलें दागकर उसे वापस इजरायली सीमा में जाने के लिए मजबूर कर दिया। हालांकि इस हमले के बाद शाम होते होते hezbollah ने मेटुला साइट पर IDF द्वारा हाल ही में लगाए गए जासूसी उपकरणों को फिर से उड़ा दिया। hezbollah का कहना है कि उसके इस हमले में वहां पर आग लग गई थी और जिस दौरान यह हमला हो रहा था उसी दौरान hezbollah के लड़ाकों ने अल बगदादी साइट पर हैवी बुरकान रॉकेट फायर कर दी, जिनके लपेटे में IDF के जवान आ गए। hezbollah के मुताबिक IDF को इस हमले में भारी नुकसान हुआ है। और इस हमले के बाद hezbollah ने कब्जे वाले लेबनानी शीबा फार्म्स में भी एक बड़ा हमला करने का दावा किया है। hezbollah का कहना है कि उसने यहां पर जेबडीन बैरक्स पर दनादन रॉकेटों और गोला बारूद की बरसात की है। और जब रात को करीब 11:15 पर इजरायली सैनिक जेरिड बैरक्स पर तैनात हो रहे थे तो उसी वक्त उनके ऊपर गोला बारूद दागा गया। इस सब के बीच israel के जवाबी हमलों से hezbollah का एक लड़ाका भी मारा गया है। hezbollah ने खुद मारे गए हुसैन अल हौरानी की फोटो जारी करके उसे श्रद्धांजलि दी है। hezbollah का कहना है कि हौरानी दक्षिणी लेबनान के बिंट जबेल शहर में IDF के एक हमले में मारा गया है।